श्री गणेशाय नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम। शुरू करते हैं अट्ठासीवा अध्याय, शिव जी का संकट मोचन। राजा परीक्षित ने पूछा, भगवान भगवान शंकर ने समस्त भोगों का परित्याग कर रखा है, परंतु देखा जाता है कि जो देवता, असुर अथवा मनुष्य उनकी उपासना करते हैं, वे प्रायः धनी और भोग संपन्न हो जाते हैं। और भगवान विष्णु लक्ष्मीपति हैं, परंतु उनकी उपासना करने वाले प्रायः धनी और भोग संपन्न नहीं होते। दोनों प्रभु त्याग और भोग की दृष्टि से एक दूर, एक दूसरे से विरुद्ध स्वभाव वाले हैं, परंतु उनके उपासकों को उनके स्वरूप के विपरीत फल मिलता है। मुझे इस विषय में बड़ा संदेह है कि त्यागी की उपासना से भोग और लक्ष्मीपति की उपासना से त्याग कैसे मिलता है। मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, शिव जी सदा अपनी शक्ति से युक्त रहते हैं। वे सत्व आदि गुणों से युक्त तथा अहंकार के अधिष्ठाता हैं। अहंकार के तीन भेद हैं, वैकारिक, तेजस और तामस। त्रिविध अहंकार से सोलह विकार हुए, दस इंद्रियाँ, पाँच महाभूत और एक मन। अतः इन सबके अधिष्ठात्र देवताओं में से किसी एक की उपासना करने पर समस्त ऐश्वर्यों की प्राप्ति हो जाती है। परंतु परीक्षित, भगवान श्री हरि तो प्रकृति से परे स्वयं पुरुषोत्तम एवं प्राकृत गुण रहित है। वह सर्वज्ञ तथा सबके अंतः कारणों के साक्षी हैं। जो उनका भजन करता है वह स्वयं भी गुणातीत हो जाता है। परीक्षित, जब तुम्हारे दादा धर्मराज युधिष्ठिर अश्वमेध यज्ञ कर चुके, तब भगवान से विविध प्रकार के धर्मों का वर्णन सुनते समय उन्होंने भी यही प्रश्न किया था। परीक्षित, भगवान श्री कृष्ण सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं। मनुष्यों के कल्याण के लिए ही उन्होंने यदुवंश में अवतार धारण किया था। राजा युधिष्ठिर का प्रश्न सुनकर और उनकी सुनने की इच्छा देखकर उन्होंने प्रसन्नतापूर्वक इस प्रकार उत्तर दिया था। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, राजन, जिस पर मैं कृपा करता हूँ उसका सब धन धीरे धीरे छीन लेता हूँ। जब वह निर्धन हो जाता है तब उसके सगे संबंधी उसे उसके दुखाकुल चित्त की परवाह ना करके उसे छोड़ देते हैं। कि देखिए, आप ये बात याद रखिएगा। <laughs> लिखा है कि भगवान कह रहे हैं कि जब मैं कृपा करता हूँ तो उसका धन जो है वो धीरे धीरे छीन लेता हूँ। ऐसा क्यों करते हैं भगवान? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि भगवान कहते हैं कि मैं अकिंचनों पर कृपा करता हूँ। और अकिंचन कौन होता है? अकिंचन वो होता है, हमने ये पहले पढ़ा था, भगवान ने बताया था ये, ये शायद जब वो वाले अध्याय पढ़ते हैं ना, रास वाले, तो उसमें आखिरी अध्याय में भगवान ने बताया था। तो उसमें भगवान ने कहा था अकिंचन में कृपा करता हूँ। और अकिंचन कौन होता है? जिसका भगवान के सिवा और कोई नहीं होता है, उसको अकिंचन बोलते हैं। तो भगवान ऐसा इसलिए करते हैं कि इसकी ऐसी भावना बन जाए कि मेरे सिवा इसका और कोई नहीं है। और जब उसकी वैसी स्थिति हो जाती है पूरी तरीके से, तब भगवत प्राप्ति होती है। इसलिए भगवान ऐसा उसका, उसके साथ ऐसा करते हैं कि सब धन धीरे धीरे छीन लेता हूँ, भगवान लिखा है। वह निर्धन हो जाता है, तब उसके सगे संबंधी उसके दुखाकुल चित्त की परवाह ना करके उसे छोड़ देते हैं। फिर वह धन के लिए उद्योग करने लगता है, तब मैं उसका वह प्रयत्न भी निष्फल कर देता हूँ। इस प्रकार बार बार असफल होने के कारण जब धन कामना से उसका मन विरक्त हो जाता है, इसको विरक्त करने के लिए भगवान ऐसा करते हैं। मन विरक्त हो जाता है, उसे दुख समझकर वह उधर से अपना मुंह मोड़ लेता है और मेरे प्रेमी भक्तों का आश्रय लेकर उनसे मेल जोल करता है। तब मैं उस पर अपनी अहेतुक कृपा की वर्षा करता हूँ। मेरी कृपा से उसे परम सूक्ष्म अनंत सच्चिदानंद स्वरूप पर ब्रह्म की प्राप्ति हो जाती है। इस प्रकार मेरी प्रसन्नता, मेरी आराधना बहुत कठिन है। इससे साधारण लोग मुझे छोड़कर मेरे ही दूसरे रूप अन्यान्य देवताओं की आराधना करते हैं। हमारे दूसरे देवता आशुतोष हैं। वह झटपट पिघल जाते हैं और अपने भक्तों को, आशुतोष का अर्थ ही होता है कि जो जल्दी प्रसन्न हो जाए, साम्राज्य लक्ष्मी दे देते हैं। उसे पाकर वह उच्छृंखल, प्रमादी और उन्मत्त हो उठते हैं और अपने वरदाता देवताओं को भी भूल जाते हैं तथा उनका तिरस्कार कर बैठते हैं। तो यहाँ पे ऐसा लिखा है, ठीक है। अगर हम विनय पत्रिका की बात करें तो विनय पत्रिका में क्या लिखा है? तुलसीदास जी विनय पत्रिका में क्या कहते हैं? विनय पत्रिका में तुलसीदास जी कहते हैं कि मांगो अगर तो शिव जी से ही मांगो और किसी से मत मांगो। और शिव जी जो हैं वो भगवत प्राप्ति भी जल्दी करवा देते हैं। इसलिए तुलसीदास जी ने ऐसा कहा है कि मांगो तो सिर्फ तुलसी वो शिव जी से ही मांगो, और अगर शिव जी से कुछ और मांगोगे भगवत प्राप्ति के अलावा तो वो जो है ना वो इतना प्रसन्न होकर नहीं देते हैं, वो वो फिर नाश युक्त होता है, वो उससे बल्कि नाश ही हो जाता है और कुछ और देते हैं तो। जैसे इसी के नीचे भागवत जिसमें मैं पढ़ रहा हूँ इसी के नीचे ही विनय पत्रिका रखी है, इसी के नीचे रखता हूँ विनय पत्रिका में, तो यहाँ पे इसी में लिखा होगा को जांचिए शंभु तजियान, ये लिखा है ना, को जांचिए शंभु तजियान। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है भगवान शिव जी को छोड़कर और किससे याचना की जाए। यहाँ पे लिखा है ना, जैसे साम्राज्य लक्ष्मी दे देते हैं उसे पाकर वह उच्छृंखल प्रमादी और उन्मत्त उन्मत्त हो उठते हैं। तो ये वाला मैं एक बार आपको पूरा पढ़वाता हूँ। को जाचिए शंभु तजी आन, दीन दयालु भगत आरती हर, सब प्रकार समर्थ भगवान।
इसका अर्थ क्या है? आप दीनों पर दया करने वाले, भक्तों के कष्ट हरने वाले और सब प्रकार से समर्थ ईश्वर हैं। कालकूट जुर जरत सुरासुर, निज पन लागी किए विषपान। समुद्र मंथन के समय जब कालकूट विष की ज्वाला से सब देवता और राक्षस जल उठे, तब आप अपने दीनों पर दया करने के प्रण की रक्षा के लिए तुरंत उस विष को पी गए। दारुण धनुज जगत दुखदायक, मारियो त्रिपुर एक ही बाण। त्रिपुरासुर को एक ही बाण से मार दिया था। जो गति अगम महामुनि दुर्लभ, कहत संत श्रुति सकल पुराण, सो गति मरण काल अपने पुर, देत सदा शिव सब ही समान। जो मुनियों को भी जो गति दुर्लभ है, वो शिव जी काशी में मरने पर सभी को समान भाव से दे देते हैं। सेवत सुलभ उदार कल्प तरु, पार्वती पति परम सुजान। हे परम सुजान, सेवा करने पर आप सहज में ही प्राप्त हो जाते हैं। देहु काम रिपु रामचरण रति, तुलसीदास कहम कृपा निधान। आप कल्प वृक्ष के समान मुँह मांगा फल देने वाले उदार हैं, आप कामदेव के शत्रु हैं। अतएव हे कृपा निधान तुलसीदास को श्री राम के चरणों की प्रीति दीजिए। ये मांगना चाहिए शिव जी से, सिर्फ यही। तब देखो शिव जी भगवत प्राप्ति भी जल्दी दे देंगे, कृष्ण भगवान से भी जल्दी दे देंगे भगवत प्राप्ति। जैसे यहाँ लिखा है ना कि शिव जी जो है देखो लक्ष्मी दे देते हैं और उससे वो उच्छृंखल हो जाता है। लक्ष्मी मांगो ही क्यों उनसे, उनसे तो कृष्ण भगवान के चरणों में प्रीति मांगो तो वो कृष्ण भगवान से भी जल्दी दे देंगे। ये देखो क्या लिखा है, दानी कहूँ शंकर सम नाही, शंकर के समान दानी कोई नहीं है। दीन दयालु दिबोई भावे, जाचक सदा सुहाई। वह दीन दयालु हैं, देना ही उनके मन भाता है, मांगने वाले उन्हें सदा सुहाते हैं, सदा सुहाते हैं लिखा है। जाचक सदा सुहाई, चाहे उनसे दिन में चाहे जितनी बार मांगो, एक बार मांगो फिर दो बार मांगो फिर तीसरी बार फिर मांगो, तब भी उनको अच्छा लगता है। मारी के मार थप्यो जग में, जाकी प्रथम रेख भटमाही। वीरों में अग्रणी कामदेव को भस्म करके फिर बिना ही शरीर जगत में उससे रहने दिया। ऐसे प्रभु का प्रसन्न होकर कृपा करना मुझसे क्यों कर कहा जाता है। ता ठाकुर रीझी निवाजिबो, कहियो क्यों परत मो पाही। जोग कोटि करी जोग गति हरिसो, मुनि मांगत सकुचाही। करोड़ों प्रकार से योग की साधना करके मुनिगण जिस परम गति को भगवान हरि से मांगते हुए सकुचाते हैं, वही परम गति त्रिपुरारी शिव जी की पुरी में काशी कीट पतंग भी पा जाते हैं। ये वेदों से प्रकट है। ये लिखा है इसका, वेद वेदित ते ही पद पुरारी पुर कीट पतंग समाही। ईस उदार उमापति परिही परिहरि अनंत जय जाचन जाही। तुलसीदास ते, ते मूड़ मांगने कबहू न पेट अगाही।
ऐसे परम उदार भगवान पार्वती पति को छोड़कर जो लोग दूसरी जगह मांगने जाते हैं, उन मूर्ख मांगने वालों का पेट भली भांति कभी नहीं भरता। तो तुलसीदास जी का कहना चा, क्या कहना चाहते हैं? कहना चाहते हैं कि मांगो अगर तो शिव जी से मांगो और किसी से मत मांगो। तो ये सुनाने के लिए मैंने यहाँ तक पढ़ा था। अब आगे तो हम और विनय पत्रिका की वीडियोस में पढ़ेंगे। तो मांगना किससे चाहिए हमको? शिव जी से मांगना चाहिए। और क्या मांगना चाहिए? भगवत प्राप्ति मांगनी चाहिए। और अगर मांगते हैं ना कुछ शिव जी से तो वो इतना प्रसन्न होकर नहीं देते हैं। वो कहते हैं कि जाओ तुम अब ये पकड़ो और जाओ, ले लो बस तुम जो जो तुम चाहिए तुमको, और जाओ तुम बस लेके। वो प्रसन्न होकर नहीं देते हैं इतना फिर। और वो इंतज़ार में रहते हैं कि कौन भगवत प्राप्ति के लिए उनसे मांगेगा। आगे पढ़ते हैं फिर हम। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, ब्रह्मा, विष्णु और महादेव ये तीनों शाप और वरदान देने में समर्थ हैं, परंतु इनमें महादेव और ब्रह्मा शीघ्र ही प्रसन्न या रुष्ट होकर वरदान अथवा शाप दे देते हैं, परंतु विष्णु भगवान वैसे नहीं हैं। इस विषय में महात्मा लोग एक प्राचीन इतिहास कहा करते हैं। भगवान शंकर एक बार वृकासुर का वृकासुर को वर देकर संकट में पड़ गए थे। परीक्षित, वृकासुर शकुनी का पुत्र था। उसकी बुद्धि बहुत बिगड़ी हुई थी। एक दिन कहीं जाते समय उसने देवऋषि नारद को देख लिया और उनसे पूछा कि तीनों देवताओं में झटपट प्रसन्न होने वाला कौन है। परीक्षित, देवऋषि नारद ने कहा, तुम भगवान शंकर की आराधना करो, इससे तुम्हारा मनोरथ बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा। वह थोड़े ही गुणों से शीघ्र से शीघ्र प्रसन्न और थोड़े ही अपराध से तुरंत क्रोध कर बैठते हैं। रावण और बाणासुर ने केवल बंदीजनों के समान शंकर जी की कुछ स्तुतियां की थी, इसी से वे उन पर प्रसन्न हो गए और उन्हें अतुलनीय ऐश्वर्य दे दिया। बाद में रावण के कैलाश उठाने और बाणासुर के नगर की रक्षा का भार लेने से वे उनके लिए संकट में भी पड़ गए थे। नारद जी का उपदेश पाकर वृकासुर केदार क्षेत्र में गया और अग्नि को भगवान शंकर का मुख मानकर अपने शरीर का मांस काट काट कर उसमें हवन करने लगा। देखो ये लोग भगवान से क्या मांगते हैं, ये सब नहीं मांगना चाहिए भगवान से, इससे बल्कि उनका नाश ही होता है। फिर जी जो शिव जी देंगे ना, उससे उनका नाश हो जाएगा बल्कि। और इस प्रकार छह दिन तक उपासना करने पर भी जब उसे भगवान शंकर के दर्शन ना हुए तब उसे बड़ा दुख हुआ। सातवें दिन केदार तीर्थ में स्नान करके उसने अपने भी भीगे बाल वाले मस्तक को कुल्हाड़े से काट कर हवन करना चाहा। परीक्षित, जैसे जगत में कोई दुखवश आत्महत्या करने जाता है तो हम लोग करुणावश उसे बचा लेते हैं, वैसे ही परम दयालु भगवान शंकर ने वृकासुर के आत्मघात के पहले ही अग्निकुंड से अग्निदेव के समान प्रकट होकर अपने दोनों हाथों से उसके दोनों हाथ पकड़ लिए और गला काटने से रोक दिया। उनका स्पर्श होते ही वृकासुर के अंग ज्यों के त्यों पूर्ण हो गए।
भगवान शंकर ने वृकासुर को से कहा, प्यारे वृकासुर, बस करो बस करो, बहुत हो गया। मैं तुम्हें वर देना चाहता हूँ, तुम मुँह मांगा वर मांग लो। अरे भाई, मैं तो अपने शरणागत भक्तों पर केवल जल चढ़ाने से ही संतुष्ट हो जाया करता हूँ। भला तुम झूठ मूठ अपने शरीर को क्यों पीड़ा दे रहे हो? <laughs> शिव जी ने कहा कि मैं तो अपने शरणागत भक्तों पर केवल जल चढ़ाने से ही संतुष्ट हो जाया करता हूँ। भला तुम झूठ मूठ अपने शरीर को क्यों पीड़ा दे रहे हो? परीक्षित अत्यंत पापी वृकासुर ने समस्त प्राणियों को भयभीत करने वाला यह वर मांगा कि मैं जिसके सिर पर हाथ रख दूँ वही मर जाए। परीक्षित, उसकी यह याचना सुनकर भगवान रुद्र पहले तो कुछ अनमने से हो गए, फिर हंसकर कह दिया अच्छा ऐसा ही हो। ऐसा वर देकर उन्होंने मानो सांप को अमृत पिला दिया। भगवान शंकर ने इस प्रकार कह देने पर वृकासुर मन में यह लालसा हो आई कि मैं पार्वती जी को ही हर लूँ। जब ये शिव जी जो है ना कोई वरदान देने जाते हैं, जब शिव जी कोई, तब वो राम जी का ध्यान करते हैं और जो कोई भी वर माँगता है उसको वर दे देते हैं। और अगर वो ये सोच, ये नहीं सोचते हैं कि उसका क्या नुकसान होगा। वह असुर शंकर जी के वर की परीक्षा के लिए उन्हीं के सिर पर हाथ रखने का उद्योग करने लगा। अब तो शंकर जी अपने दिव्य दिए हुए वरदान से ही भयभीत हो गए। वह उनका पीछा करने लगा और वह उससे डर कर कांपते हुए भागने लगे। वह पृथ्वी, स्वर्ग और दिशाओं के अंत तक दौड़ते हुए परंतु दौड़ते गए, परंतु फिर भी उसे पीछा करते देखकर उत्तर की ओर बढ़े। बड़े बड़े देवता इस संकट को टालने का उपाय ना ना देखकर चुप रह गए। अंत में वह प्राकृतिक अंधकार से परे परम प्रकाश में वैकुंठ लोक में गए। वैकुंठ में स्वयं भगवान नारायण निवास करते हैं। एकमात्र वही उन सन्यासियों की परम गति है जो सारे जगत को अभय दान करके शांत भाव में स्थित हो गए हैं। वैकुंठ में जाकर जीव को फिर लौटना नहीं पड़ता। भक्त भयारी भगवान ने देखा कि शंकर जी तो बड़े संकट में पड़े हुए हैं। तब वे अपनी योग माया से ब्रह्मचारी बनकर दूर से ही धीरे धीरे वृकासुर की ओर आने लगे। भगवान ने मूंज की मेखला, काला मृगचर्म, दंड और रुद्राक्ष की माला धारण कर रखी थी। उनके एक एक अंग से ऐसी ज्योति निकल रही थी मानो आग धधक रही हो। वे हाथ में कुश लिए हुए थे। वृकासुर को देखकर उन्होंने बड़ी नम्रता से झुककर प्रणाम किया। ब्रह्मचारी वेशधारी भगवान ने कहा, शुकनंदन, शकुनी नंदन वृकासुर जी, आप स्पष्ट ही बहुत थके से जान पड़ते हैं। आज आप बहुत दूर से आ रहे हैं क्या? तनिक विश्राम तो कर लीजिए। भगवान ऐसे कहा उनसे बहुत ही प्यार से। भगवान इतना सुंदर वेश धारण करे हुए थे ब्राह्मण का कि जो जो वृकासुर था वो एकदम से भूल गया भगवान को देखते ही कि मैं कर क्या रहा था। और उसने देखा कि अरे ये कितने सुंदर ब्राह्मण है। और उन्होंने भगवान ने क्या कहा कि तनिक विश्राम तो कर लीजिए, इतनी मीठी वाणी में कहा कि वो जो है जो वृकासुर था वो भूल गया कि मैं क्या कर रहा था। आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है, देखिए ये शरीर ही सारे सुखों की जड़ है, इसी से सारी कामनाएँ पूरी होती हैं, इसे अधिक कष्ट न देना चाहिए। आप तो सब प्रकार से समर्थ हैं, इस समय आप क्या करना चाहते हैं? यदि मेरे सुनने योग्य कोई बात हो तो बतलाइए, क्योंकि संसार में देखा जाता है कि कई कि लोग सहायकों के द्वारा बहुत से काम बना लिया करते हैं। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, भगवान के एक एक शब्द से अमृत बरस रहा था। उनके इस प्रकार पूछने पर पहले तो उसने तनिक ठहर कर अपनी थकावट दूर की, उसके बाद क्रमशः अपनी तपस्या, वरदान प्राप्ति तथा भगवान शंकर के पीछे दौड़ने की बात शुरू से कह सुनाई। <laughs> भगवान ने उसको मोहित कर लिया, अपने पूरे अपने वश में कर लिया। जी भगवान ने कहा, अच्छी बात है, तब तो भाई हम उसकी बात पर विश्वास नहीं करते। आप नहीं जानते क्या, वह तो दक्ष प्रजापति के शाप से पिशाच भाव को प्राप्त हो गए हैं। आजकल वही प्रेतों और पिशाचों का सम्राट है। दानवराज, आप इतने बड़े होकर ऐसी छोटी छोटी बातों पर विश्वास कर लेते हैं। आप यदि अब भी उसे जगतगुरु मानते हो और उसकी बात पर विश्वास करते हो तो झटपट अपने सिर पर हाथ रखकर परीक्षा कर लीजिए। उन्होंने कहा कि अरे आप कहाँ शिव जी के शिव जी की बात मान रहे हैं, वो तो दक्ष जो दक्ष प्रजापति जो थे उनके शाप से वो इधर उधर छुप के रह रहे हैं और भूत प्रेतों के नेता बने हुए हैं वो शिव जी। ये सब उन्होंने बातें उनको समझा दी। वृकासुर कहाँ आप उनकी बातें सच मान रहे हैं। आगे पढ़ते लिखा है, दाना शिरोमणि यदि किसी प्रकार शंकर की बात असत्य निकले तो उस असत्यवादी को मार डालिए, जिससे फिर कभी वह झूठ ना बोल सके। परीक्षित भगवान ने ऐसी मोहित करने वाली अद्भुत और मीठी बात कही कि उसकी विवेक बुद्धि रही, जाती रही। उस दुर्बुद्धि ने भूल कर अपने ही सिर पर हाथ रख दिया, हाथ रख लिया। बस उसी क्षण उसका सिर फट गया और वह वहीं धरती पर गिर पड़ा, मानो उस पर बिजली गिर पड़ी हो। उस समय आकाश में देवता लोग जय जय नमो नमः साधु साधु के नारे लगाने लगे। पापी वृकासुर की मृत्यु से देवता, ऋषि, पितर और गंधर्व अत्यंत प्रसन्न होकर प्रसन्न होकर पुष्पों की वर्षा करने लगे और भगवान शंकर उस विकट संकट से मुक्त हो गए। भगवान ने उनको ऐसे ही फंसाया होगा कि अपने सिर पर जरा थोड़ा थोड़े दूर तक हाथ रख के देखो, फिर थोड़ा हाथ ऊपर रखो, लेकिन देखो कुछ अग्नि सी निकल रही है क्या हाथों में, कि अगर थोड़ी अग्नि सी लगे तो हाथ जो है हटा लेना। लेकिन फिर उसने ऐसे हाथ करा ऊपर और उसको कुछ भी पता नहीं चला। तब उसने जब पूरा हाथ रखा तो भस्म हो गया। भगवान ने उसको ऐसी वाड़ी में फंसा लिया। आगे बढ़ते लिखा है, अब भगवान पुरुषोत्तम ने भयमुक्त शंकर जी से कहा कि देवाधिदेव, बड़े हर्ष की बात है कि इस दुष्ट को इसके पापों ने ही नष्ट कर दिया। परमेश्वर, भला ऐसा कौन प्राणी है जो महापुरुषों का व्रत करके कुशल से रह सके।
फिर स्वयं जगत गुरु विश्वेश्वर आपका अपराध करके तो कोई सकुशल रह ही कैसे सकता है? भगवान अनंत शक्तियों के समुद्र हैं। उनकी एक एक शक्ति मन और वाणी के, मन और वाणी की सीमा के परे परे है। वह प्रकृति से अतीत स्वयं परमात्मा है। उनकी शंकर जी को संकट छुड़ाने की है यह लीला जो कोई कहता है सुन, सुनता है, वह संसार के बंधनों और शत्रुओं के भय से मुक्त हो जाता है। संसार के बंधनों से मुक्त हो जाता है वो और शत्रुओं के भय से मुक्त हो जाता है, क्योंकि फिर वो भगवान भरोसे हो जाता है। जैसे शिव जी ने क्या करा, शिव जी ने राम जी के भरोसे, राम जी का ध्यान करके उसने जो मांगा वो दे दिया और सोचा कि अब राम जी रक्षा करेंगे हमारी। तो ये अध्याय यहीं पे समाप्त होता है और अगला अध्याय हम लोग अगली वीडियो में पढ़ेंगे, नवासीवा अध्याय, भृगु जी के द्वारा त्रिदेवों की परीक्षा तथा भगवान का मरे हुए ब्राह्मण बालकों को वापस लाना। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।